Isha evicted, Isha evicted, Isha evicted, ये तो हमें दोस्तों खबर पता चल चुकी है, लेकिन आखिरकार ईशा की गलती कहां हो गई और ईशा को किस तरीके से Evict किया गया ये कभी नहीं पता चला होगा आपको अभी तक। तो चलिए आपको बताता हूं कि आखिरकार ईशा के इविक्शन के पीछे क्या है पूरा षड्यंत्र। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर आना और दूसरा channel Rahul Bhoj comedy, comment section में लिंक पेस्ट कर दिया है, सब्सक्राइब जरूर कर लें फॉर फन एंड एंटरटेनमेंट। अब दोस्तों Isha Malviya, हम सबको पता है कि जिसके व्यू पॉइंट काफी ज्यादा तेज और तर्रार रहते थे। ईशा ने डे वन से जिस तरीके से गेम खेला हम सबको पता है, कभी विकी, कभी अंकिता, कभी मनारा, कभी और हमेशा अभिषेक। अब ऐसे में चिंटू Evict होता है पिछले हफ्ते और उसके बाद यहां पर आयशा को रातों रात निकाल दिया जाता है। और अगर आप लोगों को याद होगा तो Munawar फैंस ईशा को उसके बाद बैक टू बैक सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि वो Munawar का सपना पूरा करना चाहते थे, जो Munawar ने बोला था कि तेरे को टनल से छोड़कर आऊं, टनल तक छोड़कर आऊंगा लाला। तो ऐसे में दोस्तों जब आयशा बाहर निकली तो उसके बाद Munawar फैंस ने, और ये वीडियो मैंने आपको पहले ही बता दी थी जो सेट पर से मेरे गुप्तचरों ने मुझे बताई थी कि अचानक से जो क्लोजिंग वोटिंग ट्रेंड हुआ है उसमें अंकिता नंबर वन पर आ गई है और नंबर टू पे आ गए हैं विक्की और नंबर तीन पे हो गई है ईशा। एक्चुअली अभिषेक के फैंस और अभिषेक की जो फैन आर्मी है वो और अंकिता के फैंस मिलकर कंटिन्यूअसली विक्की जैन को बैक टू बैक वोट कर रहे थे और वो इतना वोट कर रहे थे कि उन्होंने Munawar फैंडम तक को पीछे छोड़ दिया। Munawar फैंडम सोशल मीडिया पे आपको बता दूं दोस्तों, तो जैसे ही आयशा आउट हुई, क्योंकि आयशा आगे चल रही थी, जैसे ही आयशा आउट हुई तो उन्होंने Munawar का सपना पूरा करने के लिए अब ईशा को वोट करना शुरू कर दिया। लेकिन शायद वोटों की कमी ऐसी हो गई कि अभिषेक फैंडम यानी कि अभिषेक के एवेंजर्स जीत गए और अंकिता फैंडम भी साथ में मिल गए थे। तो ऐसे में यहां पर एक बड़ी हार हो गई इस जनता की और इस वजह से ईशा को बाहर निकाल दिया गया है। तो ईशा आउट हो गई है दोस्तों, और रीजन मैंने आपको पहले बताया था और ये वीडियो आप चैनल में चेक कर सकते हैं जहां पे मैंने ऑलरेडी ये पूरा सिनेरियो आपको समझा दिया था और अब इस पर कंफर्मेशन भी मिल गई है। देखो ईशा आउट हो गई। कमेंट कीजिए, बताइए क्या कहना है आपको इसके बारे में। चलता हूं मैं।